नए साल के पहले दिन बिचपुरी मार्ग पर बेकाबू टाटा सफारी ने टेंपो, एक्टिवा और कार में टक्कर मारी थी। हादसे में एक्टिवा सवार युवक की मौके पर मौत हो गई थी। पत्नी गंभीर रूप से घायल है, उसका उपचार जारी है। पूरे घटनाक्रम में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर बेकाबू टाटा सफारी सवार एक युवक को गिरफ्तार किया है। पुलिस युवक को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। चालक की गिरफ्तारी का प्रयास किया जा रहा है।
नए साल के पहले दिन बिचपुरी मार्ग पर बेकाबू टाटा सफारी ने टेंपो, एक्टिवा और कार में टक्कर मार दी। हादसे में एक्टिवा सवार युवक की मौके पर ही मौत हो गई थी। पत्नी गंभीर रूप से घायल है, उसका उपचार जारी है, जबकि एक महीने की बेटी दूर गिरने पर बाल बाल बची। घटना से परिवार में कोहराम मचा हुआ है। पूरे घटनाक्रम में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर बेकाबू टाटा सफारी सवार एक युवक को गिरफ्तार किया है। पुलिस युवक को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। चालक की गिरफ्तारी का प्रयास भी किया जा रहा है। बोदला बिचपुरी मार्ग पर सोमवार शाम एक हादसा हुआ। हादसे में गणेश धाम कॉलोनी बिचपुरी निवासी विकास यादव, पत्नी शिल्पी और एक महीने की बेटी के साथ नए साल पर मिलने के लिए एक्टिवा से मारुति स्टेट अपने रिश्तेदार के घर जा रहे थे। प्रत्यक्षदर्शियों का कहना था कि बोदला मार्ग पर कलवारी के पास बिचपुरी की तरफ से तेज गति में टाटा सफारी गाड़ी आई। उसमें दो युवक सवार थे, वह नशे की हालत में थे। मृतक के परिजन ने बताया कि विकास एक सेलम फैक्ट्री में काम करता था। फरवरी 2022 में शिल्पी से शादी हुई थी। 27 नवंबर को बेटी पैदा हुई थी। विकास ने बेटी का नाम शिवी रखा था। घर में खुशियां थी। हादसे के समय विकास एक्टिवा चला रहे थे। शिल्पी बेटी शिवी को गोद में लेकर बैठी हुई थी। टक्कर से विकास की मौत हो गई। मां बेटी सड़क पर गिरी तो दूध मुही बच्ची दूर जा गिरी। हादसा जिस किसी ने देखा उनकी चीख निकल गई। घटना से परिवार में कोहराम मचा हुआ है। वहीं घायल पत्नी शिल्पी की अभी हालत गंभीर बनी हुई है। पुलिस वाहन चालक की धरपकड़ में जुटी हुई है। SeaNews के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।
Agra के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SeaNews के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें।